Hello friends, welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, अगर आप राजस्थान में किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें कला संस्कृति से रिलेटेड टॉपिक आपके सिलेबस में दे रखा है तो मंदिर से रिलेटेड अक्सर आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो जितने भी क्वेश्चन बनते हैं ऑलमोस्ट सत्तर प्लस क्वेश्चन आंसर के बारे में अपन इस वीडियो में बात करेंगे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो देखिए, बिना वक्त गवाए अपन लेसन शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है, केला देवी का विश्व प्रसिद्ध मंदिर राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? तो केला देवी का जो मंदिर है वो राजस्थान के करौली जिले में स्थित है। लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है? तो राजस्थान में मल्लीनाथ जी का जो मंदिर है वो तिलवाड़ा बाड़मेर में स्थित है। वेणेश्वर धाम किन तीन नदियों के संगम पर स्थित है? तो वेणेश्वर धाम सोम, माही और जाखम नदियों के संगम पर स्थित है। प्रसिद्ध जो वेणेश्वर धाम है वो आपका डूंगरपुर में कौन से गांव में स्थित है वो आपको बताना है। तो देखिए, इसका आंसर हो जाएगा नवाटापुरा गांव। डूंगरपुर का जो नवाटापुरा गांव है वहां पर सोम, माही और जाखम नदियों के संगम पर वेणेश्वर धाम बनता है। ऑप्शन फर्स्ट क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। राजस्थान का खजुराहो निम्न में से किसे कहा जाता है? राजस्थान का खजुराहो किसे कहा जाता है? किराड़ू मंदिर को कहा जाता है। किराड़ू के मंदिर कौन से जिले में स्थित है? किराड़ू के मंदिर कौन से जिले में है? बाड़मेर में स्थित हैं। किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर है, यानी कि किराड़ू के जो सोमेश्वर मंदिर है वो कौन सी शैली में बने हुए हैं ये आपको बताना है। तो देखिए, गुर्जर प्रतिहार शैली का ये मंदिर है। निम्नलिखित में से राजस्थान के कौन से स्थान के ऊपर सोमेश्वर का मंदिर स्थित है? तो ये किराड़ू बाड़मेर में स्थित है। दसवीं शताब्दी का प्रसिद्ध अंबिका मंदिर कहाँ पर है ये आपको बताना है। तो देखिए, जगत में ये स्थित है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन आपको सुमेलित करने वाले में से बताना है। आरएस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एक तरफ आपको मंदिर दे रखे हैं और यह मंदिर कौन से जिले में स्थित है, इस तरीके से आपको कूट का चयन करके बताना है। तो देखिए, कामेश्वर महादेव का मंदिर, कामेश्वर महादेव का जो मंदिर है वो आपका पाली जिले में है और शीतलेश्वर का जो मंदिर है वो आपका झालावाड़ में है। पीपला माता का मंदिर है वो जोधपुर में है और नीलकंठ महादेव का मंदिर है वो अलवर में है। तो चार तीन दो एक, चार तीन दो एक आपको ऑप्शन सेकंड में दे रखा है, ये इसका आंसर हो जाएगा। चित्तौड़गढ़ किले के निम्नलिखित मंदिरों में से कौन सा एक गेब मंदिर है? तो देखिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा सतबीस देवरी का मंदिर है। हरणी महादेव मंदिर डैश में स्थित है। हरणी महादेव मंदिर राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? तो भीलवाड़ा जिले में स्थित है। किस मंदिर के बारे में यह कहा जाता है कि उसके निर्माण में पानी के स्थान पर घी का इस्तेमाल किया गया है?
तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा बाडासा है जैन मंदिर बीकानेर के बारे में ऐसा कहा जाता है कि उसके निर्माण में पानी के स्थान पर घी का इस्तेमाल किया गया है। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस शासक ने टोंक में प्रसिद्ध मंदिर श्री कल्याण जी का निर्माण करवाया? तो राजा दिग्व के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। मंदिर और स्थान के निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता, यानी कि गलत कौन सा है वो आपको बताना है। सास बहू का मंदिर टोंक, जी नहीं, सास बहू का जो मंदिर है वो टोंक में नहीं है, ये जोड़ा मेल नहीं खाता। ऑप्शन फर्स्ट ही इसका आंसर हो जाएगा। अब आपको बताना है कि सास बहू का मंदिर अगर टोंक में नहीं है तो कहाँ पर स्थित है, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आपको बताना है। कपिल मुनि का जो मंदिर है वो कोलायत में है, बिल्कुल है। गोविंद देव जी का मंदिर है वो जयपुर में है और एकलिंग जी का मंदिर है वो आपका उदयपुर में है। बाकी तीनों ऑप्शन सही हैं, पहला ऑप्शन गलत था इसलिए ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। आभानेरी मंदिर कहाँ पर स्थित है? आभानेरी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दौसा में स्थित है। मंदिर और स्थानों के जोड़ों में से आपको बताना है कौन सा जोड़ा सही तरीके से मिलान नहीं है। तो देखिए ओसिया मंदिर जोधपुर में है, बिल्कुल है, सही है। सालासर का मंदिर चूरू में है। रणकपुर के जो जैन मंदिर है वो पाली में है। जगदीश मंदिर भीलवाड़ा में नहीं है। तो ये आपको यहाँ पर गलत दे रखा था फिर से, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। मंदिर और स्थानों के बारे में बताना है कौन सा जोड़ा सही मेल नहीं खाता है। तुलजा भवानी का मंदिर चित्तौड़गढ़ में है, बिल्कुल सही दे रखा है। तन्नोट माता का मंदिर जैसलमेर में ही है। उषा मंदिर है वो बयाना में है, लेकिन जगत शिरोमणि का मंदिर है वो टोंक में नहीं है। जगत शिरोमणि का मंदिर टोंक में नहीं है बल्कि जयपुर के आमेर महल में है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। मातृकुंडिया मंदिर किस जिले में स्थित है? मातृकुंडिया मंदिर कौन से जिले में स्थित है? तो चित्तौड़गढ़ में ये स्थित है। उदयपुर के निकट एकलिंग जी का मंदिर कौन से शासक ने बनवाया? एकलिंग जी का मंदिर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको स्टार मार्क कर लेना आप। बप्पा रावल के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। राजस्थान के कौन से जिले में एकलिंग जी का मंदिर स्थित है? राजस्थान के कौन से जिले में एकलिंग जी का मंदिर स्थित है? तो अभी अपन ने बात की है उदयपुर में ये स्थित है। बप्पा रावल के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया है। मंदिर स्थापत्य की भूमिज शैली किस स्थापत्य शैली की उपशैली है? तो नागर शैली की ये उपशैली है। माउंट आबू राजस्थान में दिलवाड़ा मंदिर प्रसिद्ध है। तो देखिए आप सभी को पता होगा दिलवाड़ा के जो मंदिर हैं वो जैन मंदिर की कलात्मक शैली के लिए फेमस हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। दिलवाड़ा स्थित आदिनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? आदिनाथ मंदिर का निर्माण जो कि दिलवाड़ा सिरोही माउंट आबू में स्थित है, उसका निर्माण विमल शाह के द्वारा करवाया गया। मशहूर विमल शाही व लुणवशाही मंदिर कहाँ पर स्थित है?
तो माउंट आबू में ये स्थित है। राजस्थान के माउंट आबू स्थित दिलवाड़ा के जो मंदिर हैं वो विख्यात हैं। किस लिए विख्यात हैं? क्योंकि जैन मंदिर की कलात्मक शैली के कारण वो फेमस हैं। तो ऑप्शन सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। जोधपुर के निकट ओसिया मंदिर जो समूह है वो किसकी देन है? यानी कि जोधपुर के निकट जो ओसिया में मंदिरों का समूह बनाया गया है किसके द्वारा बनाया गया है? प्रतिहार शासकों के द्वारा बनाए गए हैं। रंगनाथ जी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये क्वेश्चन मैंने एक दिन आपको कम्युनिटी पोस्ट में भी प्रोवाइड करवाया था, रंगनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है। तो बहुत से स्टूडेंट थे वो नाथ को देखकर नाथ द्वारा इसे मिलान कर लिया और ऑप्शन फर्स्ट को आंसर कर दिया, लेकिन वो गलत था। रंगनाथ जी का जो मंदिर है वो नाथ द्वारा में नहीं है, बल्कि ये पुष्कर में है। ठीक है, ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा, ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर नहीं होगा। रंगनाथ जी का मंदिर पुष्कर में है, नाथ द्वारा में नहीं है, इसको आप याद रखना। अपनी गोपुरम आकृति के लिए प्रसिद्ध रंगनाथ मंदिर जिसका निर्माण सेठ पूर्णमल ने अठारह में करवाया था, तो ये कहाँ पर आपका पुष्कर में है। देखिए फिर से क्वेश्चन की लैंग्वेज है वो चेंज करके पूछ ली गई आपसे। प्राचीन पांडुपोल मंदिर कौन से जिले में है? प्राचीन पांडुपोल मंदिर कौन से जिले में है? अलवर जिले में है। फिर देखिए आपको गुर्जर प्रतिहार काल में जो मंदिर बनाए गए थे उसका आपको चयन करना है, कौन कौन से मंदिर गुर्जर प्रतिहार काल में बनाए गए थे। आहड़ का आदिवराह मंदिर तो बिल्कुल ये गुर्जर प्रतिहार काल में ही बनाया गया था। आभानेरी का हर्षद माता मंदिर ये भी बनाया गया था। राजौरगढ़ का नीलकंठ महादेव मंदिर ये भी बनाया गया था। और ओसिया का हरिहर मंदिर भी आपका गुर्जर प्रतिहार काल में ही बनाया गया। इसलिए एक दो तीन चार आपको ऑप्शन फर्स्ट में दे रखा है, यही इसका आंसर हो जाएगा। पुष्कर के ब्रह्मा मंदिर के अतिरिक्त राजस्थान में और ब्रह्मा जी का मंदिर दूसरा मंदिर है वो कहाँ पर है ये आपको बताना है। तो आसोतरा के अंतर्गत ब्रह्मा जी का दूसरा मंदिर स्थित है। गेपरनाथ महादेव मंदिर 2008 में काफ़ी चर्चा का विषय रहा था। आपको बताना है कि गेपरनाथ महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है, तो ये कोटा में स्थित है। बाडोली के मंदिर किस मंदिर शैली से संबंधित है? बाडोली के जो मंदिर हैं वो मंदिर निर्माण की कौन सी शैली से संबंधित हैं? तो ये पंचायतन शैली से संबंधित हैं। त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर कौन से जिले में है? त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर कौन से जिले में है? तो बांसवाड़ा जिले में स्थित है। सुंदा माता का मंदिर स्थित है। सुंदा माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? जालोर में स्थित है। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। प्राचीन तांत्रिक शक्तिपीठ सुंदा माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये मैं आपको बता चुका हूँ, जालोर जिले में स्थित है। किसकी स्मृति में राजा मान सिंह ने आमेर में जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण करवाया था? तो जगत सिंह जो इनके पुत्र थे उनकी याद में इसका निर्माण करवाया गया। राजस्थान में एक देवी मंदिर जहां चूहे बहुत अधिक संख्या में निवास करते हैं, उनका नाम क्या है वो आपको बताना है। तो ये तो काफ़ी फेमस क्वेश्चन आप सभी को पता होगा, करणी माता इसका आंसर हो जाएगा।
लटियाल देवी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? लटियाल देवी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? फलोदी में स्थित है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। रणकपुर के जो मंदिर हैं वो कौन से तीर्थंकर को समर्पित हैं? रणकपुर के मंदिर तो आदिनाथ को ये समर्पित हैं। रणकपुर के जैन मंदिर में कितने खंभे हैं? देखिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा जाता है। रणकपुर के जैन मंदिर में कितने खंभे हैं? तो चौदह सौ चौवालीस खंभे हैं, one four four four, option C इसका आंसर होगा। रणकपुर के जो जैन मंदिर हैं वो कौन सी नदी के तट पर स्थित हैं? कौन सी नदी के किनारे रणकपुर के जैन मंदिरों का निर्माण किया गया है? तो मथाई नदी के किनारे किया गया है। किराड़ू के सोमेश्वर मंदिर और आभानेरी का हर्षद माता मंदिर कौन सी स्थापत्य शैली में बने हुए हैं? तो ये गुर्जर प्रतिहार स्थापत्य शैली में बने हुए हैं। उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाकिस्तान युद्ध में भारत की विजय का प्रतीक जो विजय स्तंभ है वो कहाँ पर स्थापित किया गया? तो ये तन्नोट में स्थापित किया गया है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। चूलगिरी जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? चूलगिरी जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये जयपुर में स्थित है। मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो आगरा जयपुर मार्ग के ऊपर मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर स्थित है। कौन सा मंदिर खजुराहो के समान काम क्रीड़ाओं के चित्रण के कारण राजस्थान का खजुराहो कहलाता है? तो देखिए इसका आंसर होगा किराड़ू का मंदिर। उत्तरी भारत का पहला रावण मंदिर कहाँ पर स्थित है? उत्तरी भारत का पहला रावण मंदिर कहाँ पर है? जोधपुर में है। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। बारह में स्थित किस मंदिर में देवी की पीठ की पूजा की जाती है? बारह में स्थित कौन से मंदिर में देवी की पीठ की पूजा की जाती है? तो ब्रह्माणी के मंदिर में पीठ की पूजा की जाती है। वेणेश्वर धाम का जो संबंध है वो किस से है? वेणेश्वर धाम का संबंध शिव से है। ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर होगा। देखिए वेणेश्वर से आप विष्णु मत कर देना, विष्णु गलत हो जाएगा, शिव से इनका संबंध है। ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर होगा। जेल प्रहरी परीक्षा 2017 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। चाकसू का शीतला माता जो मंदिर है वो किसने बनवाया? चाकसू का शीतला माता मंदिर किसने बनवाया था? माधव सिंह ने बनवाया था। राजस्थान का पहला तिथि अंकित मंदिर शीतलेश्वर महादेव का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो देखिए झालावाड़ में ये स्थित है। ओसिया के जैन मंदिर किस जिले में है? ओसिया के जैन मंदिर कौन से जिले में है? तो जोधपुर में स्थित है। देलवाड़ा के जैन मंदिर कहाँ पर स्थित हैं? तो दिलवाड़ा के जैन मंदिर हैं वो माउंट आबू में है। रणकपुर के जैन मंदिर कहाँ पर स्थित हैं? रणकपुर के जैन मंदिर पाली जिले में स्थित हैं। दधी माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? दधी माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो नागौर जिले में स्थित है। सहस्त्रबाहु का मंदिर अथवा सास बाहु का जो मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है? तो नागदा में ये स्थित है।
करणी माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? जो कि सफ़ेद चूहों के लिए विख्यात है। तो ये थोड़ी देर पहले अपन बात कर चुके हैं, देशनोक बीकानेर में ये स्थित है। त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो बांसवाड़ा में स्थित है। जगत शिरोमणि मंदिर कहाँ पर स्थित है? जगत शिरोमणि मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये जयपुर के आमेर महल में स्थित है, मैं आपको थोड़ी देर पहले बता चुका हूँ। ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर होगा। केला देवी का प्रसिद्ध मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका करौली जिले में है। जगत अंबिका माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये उदयपुर में स्थित है। चार भुजा जी का एवं श्रीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? चार भुजा जी एवं श्रीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो यह राजसमंद में स्थित है। कपिल मुनि का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये कोलायत बीकानेर में कपिल मुनि का मंदिर स्थित है। गुरुद्वारा बुढ़ा जोहड़ कहाँ पर स्थित है? गुरुद्वारा बुढ़ा जोहड़ कहाँ पर स्थित है? तो ये गंगानगर में स्थित है। रानी सती का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो झुंझुनू जिले में स्थित है। उषा मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो उषा मंदिर भरतपुर में स्थित है। सावित्री जी का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पर स्थित है? सावित्री जी का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये पुष्कर में स्थित है। तन्नोट माता का काफ़ी फेमस मंदिर है, कहाँ पर है ये? जैसलमेर में स्थित है। केसर बड़ारण का बाग किसे कहा जाता है? केसर बड़ारण का बाग किसे कहा जाता है? तो राम बाग को कहा जाता है। वंशी वाले का मंदिर कौन से जिले में है? वंशी वाले का मंदिर कौन से जिले में है? राजस्थान के नागौर जिले में स्थित है। ये महल मानव द्वारा नहीं प्रेतों द्वारा बनाए लगते हैं। रुडयार्ड किपलिंग ने ये जो कथन है वो कौन से दुर्ग के लिए कहा था? तो रुडयार्ड किपलिंग का काफ़ी फेमस कथन है। ये मेहरानगढ़ दुर्ग के बारे में ये कहा गया है कि ये महल मानव द्वारा नहीं बल्कि प्रेतों के द्वारा बनाए लगते हैं। किस माता को गिरवा क्षेत्र की वैष्णो देवी के रूप में जाना जाता है? नीमच माता को जाना जाता है। गौड़ीय संप्रदाय के गोविंद देव जी का मंदिर, इसका निर्माण किसने और कहाँ पर करवाया? तो सवाई जयसिंह के द्वारा इसका निर्माण जयसिंह बाग में करवाया गया है। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको दिए गए क्वेश्चन काफ़ी हेल्पफुल लगे होंगे और यहाँ से एक नए क्वेश्चन आपकी आने वाले एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। इसी उम्मीद के साथ में वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी ही मिल सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening. God bless.